हेलो एप्रिवेंट, वेलकम टू माई चैनल, आज की इस वीडियो में हम परफेक्ट आम होल फिटिंग के साथ स्लीवलेस कुर्ति की कटिंगो स्टिचिंग करेंगे तो इसके लिए मैंने ब्रोकेट का फैब्रिक की यूज किया है यहां सबा 2 मिटर हमें लाइनिंग की जरूरत पड़ेगी और मेन फैब्रिक रहेगा 2 मिटर तो चलिए सबसे पहले हम मार्किंग शुरू करते हैं मार्किंग सबसे पहले हम लाइनिंग के फैब्रिक पे करेंगे इसके लिए lining के fabric को अच्छे से press करके हम length में cut कर लेंगे तो देखें यहां पे इसके लंबाई रहेगी कुर्ती के तयार लंबाई से 3 इंच कम मेरे measurement में तयार लंबाई है 44 इंच उसमें से 3 इंच माइनस करने के बाद मैंने front और back panel को cut कर लिया है अब उपर की तरफ हम 3 की marking करेंगे तो 3 मैंने लिया है यहां पे 6 इंच अब इसके बाद यहां से हम 6 इंच नीचे की तरफ armhole की marking करेंगे इस निशान को हम उपर straight join कर देंगे अब इसके बाद देखिए जो normally हमारी burst measurement रहती है उसको हम यहां पे mark करते हैं लेकिन sleeve rest कूर्ती में हम यहां पर mark नहीं करेंगे क्यूंकि उससे armhole lose हो जाएगा उसके लिए देखिए यहां उपर से हम 10 इंच नीचे की तरफ mark करेंगे और इस line को straight कर लेंगे अब हमारी burst measurement की marking यहीं पे होंगी तो जितना भी आपका burst round है उसको 4 से divide करें और उसमें 1.5 इंच की losing add करके यहां पे mark कर लेंगे उपर की तरफ हम 9.25 इंच पे mark करेंगे यानि के जो हमारा burst round आया है उससे 0.25 इंच कम पे यहां पे mark लगा के इसको join कर देंगे अब इसके बाद हम armhole की marking करेंगे तो सबसे पहले हम back armhole mark करेंगे तो उसके लिए यहां corner से सवा 1 इंच पर हम गुलाई डालेंगे back armhole की इसके बाद आधा इंच अंदर की तरफ हम front armhole की गुलाई डालेंगे यह गुलाई हम कभी भी आधा इंच से जादा नहीं डालेंगे आधा इंच से जादा डालने पर armhole का cut काफी deep हो जाएगा इसके बाद हम waist और hip measurement की marking करेंगे तो उसके लिए देखिए यहां से 14 इंच पर हमारी कमर आएगी और यहां से 21 इंच पर हम अपने hip measurement mark करेंगे इन निशानों को straight करने के बाद अब हम marking करेंगे तो यहां पर जितनी भी आपका कमर का round है उसको 4 से divide करने के बाद आधा इंच की losing add करके यहां पर mark कर ले अब इसके बाद hip की marking के लिए जितना भी आपका hip round है उसको 4 से divide करें और उसमें आधा इंच की losing add करके यहां पर mark कर ले अब इन निशानों को हम मिला देंगे और देखे यहाँ पे यह कोना नहीं निकलना चाहिए यहाँ से हम हलकी सी गुलाई में ही स्टिच करेंगे अब इसके बाद देखिए इसके जो चाक है वो स्ट्रेट रखे हैं मैंने उसके लिए देखे यहाँ पे जितनी भी आपकी हिप मेजरमेंट है देखे यहाँ पे यह 9.5 इंच पे आया है सेम मार्किंग हम नीचे की तरफ करेंगे यहाँ पे भी हम 9.5 इंच पे मार्क कर लेंगे और इसको उपर स्ट्रेट जोइन कर देंगे इसके बाद सारी measurement में हम 1.5 इंच का stitching margin at करेंगे और इन निशानों को मिला देंगे इन निशानों को join करने के बाद अब हम उपर की तरफ गले की चुडाई का निशान लगाएंगे 4 इंच पर और इसके बाद हम कंदी डाउन करेंगे 1.5 इंच की और उसके बाद बाकी की marking पर भी cutting कर ली है अब इसके बाद हम back panel को अलग कर लेंगे और यहां से front arm hole की भी cutting कर लेंगे तो देखें यहां पर मैंने front arm hole cut कर लिया है अब इसके बाद इसे हम main fabric पर रखेंगे और उसे cut करेंगे तो देखें यहाँ पर मैंने इसकी चुड़ाई के अकॉर्डिंग फोल्ड कर लिया है और इसकी लंबाई यहाँ पर 6 इंचे जादा है क्यूंकि 3 इंच नीचे की तरफ मैंने फोल्डिंग के लिए रखा है तुर्पाई करने के लिए अब इसके बाद देखें यहाँ से हम इस तरीके से इसको कट कर लेंगे और सेम तरीके से हम बैक पैनल भी कट कर लेंगे इसके बाद भुक्रम पे हम फ्रंट और बैक नेक कट करेंगे तो यहाँ पर गले की चुड़ाई रखी है 4 इंच और जो front neck है उसकी लंबाई यहां पे मैंने 7.5 इंच रखी है अब इन दोनों निशानों को हम straight कर लेंगे आप यहां पर कोई भी neck design draw कर सकते हैं तो मैंने इस corner से पोने 2 इंच पे यहां पे इस तरीके से shape डालते हुए neck design draw किया है अब इसके बाद देखें आधा इंच बाहर क की तरफ हम mark लगा लेंगे cutting के लिए यह हमारा front neck रहेगा और back neck के चुड़ाई भी यहां पर देखें चार इंच की ही रहेगी और यहां इसके लंबाई मेंने 8.5 इंच रखी है अब इन दोनों निशानों को हम straight कर लेंगे इसके बाद corner से हम 1.5 इंच पे mark लगाएंगे और यहां पर U-shape का neck line ड्रॉ करेंगे अब इसके बाद आधा इंच बाहर की तरफ हम cutting के margin से इसको इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे और इन markings पे हम cutting कर लेंगे अब इन neck lines को हम fabric पे paste करेंगे तो उसके लिए देखिए यह front का panel है इसके center में हम neck line रखके इसको paste कर लेंगे और सेम इसी तरीके से जो back neck line है उसे हम back panel पे paste कर लेंगे तो देखिए यहां पे मैंने front और back दोनों की neck line को अच्छे से paste कर लिया है अब इसके बाद हम stitching करेंगे तो इसकी stitching में सबसे पहले इसकी bottom side को हम double fold कर लेंगे तो देखिए यहां पे इस तरीके से मैंने इसको press कर लिया है अब simply इसके उपर stitch लगाके हम दोनों पैनल complete कर लेंगे अब इसके बाद हम main fabric पे इसको stitch करेंगे तो देखिए यहां पे main fabric की CD side है और lining की CD side अंदर की तरफ है दोनों की CD side match करते हुए इस तरीके से हम यहां से इसकी neck line को pin से secure कर देंगे अगर आप बुक्रम पे neck line नहीं ब stitch होगा तो यहां पर अगर आप हाथ से ड्रॉ करते हैं neck line तो उसके साथ साथ इस तरीके से इसको stitch करें तो neck line को pin से secure करने से जो fabric है वो slip नहीं करेगा और यहां पर evenly finishing आएगी हमारी neck line की तो आप भी prefer करें कि आप neckline को हमेशा pin से secure करके ही stitch करें तो यहां पर neck line की shape में ही हम इसको बिल्कुल stitch करेंगे उसी से finishing अच्छी आएगी यह stitch हमारा भुक्रम पर नहीं आना चाहिए तो यहां पर इस तरीके से इसको complete कर लेंगे और सेम इसी तरीके से हम जो back panel है उसकी neckline भी complete कर लेंगे दोनों neckline को stitch करने के बाद अब देखिए एक पैर के margin से हम इसको इस attach करना चाहते हैं तो neckline की stitching के time पर ही उसे यहां पर stitch कर लें neckline का extra fabric cut करने के बाद यहां पर हम हलके हलके cuts लगा देंगे और इसके बाद हम आम हुल की finishing करेंगे उसके लिए देखिए यहां पर मैंने आधा इंच के margin से marking कर दी है अब यहां पर हम इसको stitch करेंगे आप भी रिके से जो front panel है उसके armhole भी stitch कर लेंगे आम हुल stitch करने के बाद देखिए यहां पर मैंने हलके हलके cuts लगा दिये हैं ताकि यह finishing के साथ सीधी तरफ पलट जाए अब इसके बाद देखिए जो front panel है उसको हम सीधी तरफ पलट लेंगे यहां देखिए मैंने इसको सीधी है तो वीडियो में देखिए यहां डोरी अटेच करने वाला पार्ट में से skip हो गया था आप प्रेफर करें कि जब neckline की stitching करें तभी इसको attach कर लें उसके लिए 1.5 पे marking करेंगे हम top side से यहां पर और जब आप neckline stitch करें डोरी को अंदर की तरफ रखके इसको stitch कर लें मैंने य जो 1.5 इंच का mark है वहां से निकालेंगे तो देखिए यहां पर डोरी के दोनों ends बाहर निकालने के बाद मैंने stitch कर लिया है अब इसके बाद हम shoulder join करेंगे shoulder join करने के लिए जो back part है उसको हम उल्टा ही रहने देंगे लेकिन जो front panel है उसको हम सीधी तरफ turn करेंगे अब देखिए यहां पर दोनों shoulders को हम बाहर निकाल देंगे और इसके बाद हम इसे पिंसे से क्योर कर देंगे इस तरीके से shoulders बहुत finishing के साथ attach होते हैं और उसमें बिल्कुल भी Rogers दिखाई नहीं देते तो देखिए यहां पर पिंसे से क्योर करने के बाद हम इसको stitch करेंगे तो stitch करते टाइम दोनों की जो shoulder हैं उसमें चुनटे नहीं आने चाहिए अगर shoulder attach करने में आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज मुझे comment section में बताएं तो देखिए यहां पर आधा इंच के margin से मैंने दोनों shoulder attach कर लिये हैं अब इसको हम सीधी तरफ पलट लेंगे तो देखिए यहां पर जो back का lining वाला पार था उसको हम खींच के सीधी तरफ पलट लेंगे आप भी prefer करें जब आप अस्तर वाली sleeveless कूर्ती की stitching करें तो इसी तरीके से shoulder attach करें इसके neck line और arm hole की finishing के लिए हमें extra और पट्टी की जरूरत नहीं पढ़ती और यहां पे देखिए कितनी finishing के स साथ हमारे shoulder attach हुए हैं और dory भी attach हो चुकी है इसके बाद arm hole और neck line पे हम top stitch लगा देंगे तो top stitch लगाने के बाद lining का center और main fabric का center हम match करेंगे और side से stitch कर लेंगे तो देखिए यहां पे मैंने इसके center को pin से secure किया हुआ है आप चाहिए तो इसके center में बड़े टांके की सिलाई लगा सकते हैं जिसको बाद में आपको निकालना पड़ेगा इसी तरीके से जो back panel है उसका lining और main fabric हम stitch कर लेंगे एक साथ तो यहां पे देखिए प fitting की सिलाईयां हैं वो हम लगाएंगे तो markings पे मैंने देखिए यहां पर fitting की सिलाईयां लगा दी हैं अब इसके बाद जो extra margin छोड़ा था हमने bottom में 3 इंच का उसको press की help से fold कर लेंगे और side के जो slits हैं उसको भी हम press की help से इस तरीके से fold कर लेंगे तो देखिए यहां पर bottom side मैंने इसको तुरपाई कर ली है अब जो इसके चाक हैं उसको भी हम double fold करेंगे इस तरीके से और यहां पर तुरपाई करेंगे आप prefer करें कि इसकी जो sides हैं उसको अच्छे से press कर लें ताकि जब हम तुरपाई करें तो easily और पूरी finishing के साथ हमारी तुरपाई complete हो तो यहां मुझे comment section में बताएं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please आप इसे like कर दें और मेरे channel को subscribe कर दें thanks for watching